Welcome to Eklavya Study Point and I am Sachin, and in today's video we are going to discuss important MCQs from the chapter Social Histories using the Mahabharata. जिस चैप्टर को एनसीईआरटी के अंदर किंगशिप, ठीक है, kinship, caste and class नाम से भी जाना जाता है। ये आपके सीयूईटी के एग्जाम के अंदर जो आपका Domain Specific Subject history है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होगी। चैप्टर नंबर थ्री है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, प्लीज़ इन्फॉर्मेशन को ध्यान से सुनिएगा। इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारा एक दूसरा चैनल है एकलव्य स्नातक, जो कि पूरा डेडिकेटेड है ग्रेजुएशन की वीडियोस के लिए। It means जब सीयूईटी देने के बाद आप जब कॉलेज में जाओगे तो जो आपकी कॉलेज की जितनी भी पढ़ाई होती है वो सब हम अपने चैनल एकलव्य स्नातक पे करवाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप इस चैनल को अभी से ही ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इस पे आने वाले समय में बहुत जल्द हम सीयूईटी से रिलेटेड और भी जो इंपॉर्टेंट वीडियोस होंगी वो हम एकलव्य स्नातक पर ही डालेंगे। तो ऐसा ना हो कि आपसे कोई भी वीडियो मिस हो जाए, तो आप एकलव्य स्नातक चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। आपको इसका लिंक दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या तो आप सीधा जाके सर्च मार के भी एकलव्य स्नातक अगर करेंगे तो आ जाएगा हमारा ही चैनल नंबर वन पे, ठीक है। सो यही इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए। और आपको बता दूं कि अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा यूजर नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने विजिबल है। और उसके बाद आपको बता दूं वेबसाइट पे आप सभी को नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। W W W dot Eklavya study point dot com हमारी वेबसाइट है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, what is the lineage tradition that runs from father to son then to grandson, great grandson etcetera. So इसका है patrilineal, matrilineal, both A and B या नन। सो इसका आंसर पैट्रिलिनी हो जाएगा, यानी कि जहाँ पे पिता फिर उसका बेटा फिर मतलब फिर उसका बेटा फिर उसका बेटा, यानी कि इसमें मेल जो होता है वही डोमिनेट यहाँ पे करते हैं, ठीक है। आपको एक चीज बता दूं कि जो भी मैं चैप्टर्स के एमसीक्यू करवा रहा हूँ उसमें मैं कम से कम सौ एमसीक्यू रखता हूँ। हंड्रेड एमसीक्यूज के साथ आपकी प्रैक्टिस करवा रहा हूँ मैं, नाइन्टी टू हंड्रेड एमसीक्यूज रहते ही रहते हैं। सो आप हमारी मेहनत को ज़्यादा से ज़्यादा अप्रिशिएट कर सकते हैं शेयर करके, ठीक है। और हमें कुछ भी नहीं चाहिए आपसे, बस आप वीडियो को लाइक करते जाइए, शेयर करते जाइए, यही हमारे लिए गुरु दक्षिणा होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्योंकि हम आपसे एक रुपया भी नहीं लेते हैं किसी चीज़ का, हम सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रहे हैं और बदले में हमें सिर्फ आपका सपोर्ट चाहिए। So how many verses are there in Mahabharata? Two lakh, three lakh, four lakh या मोर देन वन लाख। सो इसका आंसर मोर देन वन लाख हो जाएगा, ऑप्शन डी, एक लाख से ज्यादा वर्सेस हैं। फिर who won the battle of Mahabharata? Pandavas, Kauravas, Cholas या नन। सो यहाँ पे पांडवास इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है। फिर है according to shastras only dash could rule the country, Brahmin, Kshatriyas, Vaishyas या शूद्रास। सो अकॉर्डिंग टू शास्त्रास क्षत्रियों को ही कहा गया है कि वो रूल कर सकते हैं। Which of these rulers followed endogamy? Satavahanas, Pandavas, Mauryas या नन ऑफ these. सो इसमें सतवाहनास जो थे इन्होंने कहीं ना कहीं एंडोगेमी को फॉलो किया था।
फिर है which of this was the wife of Pandavas? पांडवों की वाइफ कौन थी? प्रभावती, गौतमी, द्रौपदी या नंद? तो इसका आंसर द्रौपदी हो जाएगा, हम सभी जानते हैं। Shakas who came from Central Asia were regarded by the Brahmanas as Dasas, untouchables, Mleccha या आर्यन। सो शक लोग जो थे उनको मलेच्छ कहा जाता था, ठीक है। In which type of marriage does a women have several husbands? Endogamy, exogamy, polygamy या polyandry? तो इसमें polyandry होता है, ओके। फिर है according to the Dharmashastras who had the right to over the property of the father. धर्मशास्त्र के अनुसार पापा जो होंगे हमारे, जो फादर हैं, उनकी प्रॉपर्टी पे किसका राइट होगा? सन का होगा, ऐसा बताया गया है। What is the object of the team of objective, ठीक है, objective of the team of V S Sukthankar. Prepare critical edition of Mahabharata, translate Mahabharata in Tamil, prepare critical edition edition of Manusmriti या ऑप्शन डी। सो इसमें इनका काम यही था कि एक क्रिटिकल एडिशन को प्रिपेयर करना था महाभारता के। फिर how many types of marriages are considered best according to the Dharma Shastras? 2, 3, 4 या 5? सो इसमें 4 इसका सही आंसर होगा, 4 तरीके की शादियों को बेस्ट माना गया है। What is the method of marrying outside the gotra called? अगर आप गोत्र के बाहर शादी करते हो तो ये क्या कहलाता है? एक्सोगेमी। यस, ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा, एक्सोगेमी कहलाता है। फिर what is the practice called when a man has multiple wife? ठीक है, मल्टीपल यानी कि एक से ज्यादा अगर आपकी वाइफ हैं, 3, 4, 5, तो इसको क्या कहते हैं? पोलीगेमी, एक्सोगेमी, पोलीएंड्री या नन? तो इसको हम पोलीगेमी कहते हैं, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Who was at the lowest level in the varna system? So इसमें शूद्र जो है वो लोवेस्ट लेवल पे थे, option A. Into how many varnas was Indian society divided? So चार वर्णों में डिवाइडेड थे, ब्राह्मण, क्षत्रियास, वैश्य, शूद्रास। फिर है who was the best in the varna system? So Brahmans को बेस्ट बताया गया है वर्णा सिस्टम में, उसके बाद क्षत्रियास को, फिर वैश्यास को और लास्ट में शूद्रास को। बेस्ट नहीं बताया गया शूद्रास को, शूद्रास को सिर्फ सर्विस करने के लिए रखा गया था, ऐसा बताया गया है, ठीक है। फिर according to the varna system who could be the king? So king तो भाई क्षत्रिय ही हो सकता है, ऐसा वर्णा सिस्टम में बताया गया है। सो हु वर निषाद? निषाद कौन थे? Forest dwellers, city dwellers, people living in palaces या नन? सो निषाद लोग जो थे वो हंटर थे, फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे। The story of Eklavya is found in which of the following text? Mahabharata, Ramayana या बोथ ए एंड बी या नन? तो आप क्या मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि एकलव्य की कहानी जो है वो आपको कहाँ पे मिलती है? अब उसके बाद आगे है who was Eklavya? Shudra, Kshatriya, Vaishya या निषाद? तो एकलव्य निषाद था, ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
Which inscription describes the weavers of silk? Mandsaur, Topra, Junagadh या सारनाथ? तो मंदसौर इंस्क्रिप्शन हमें सिल्क वीवर्स के बारे में बताता है। What was the ancient name of Gujarat state? Sarnath, Girnar, Lat या नन? सो लाट कहा जाता था गुजरात को, पुराना नाम है गुजरात का। In the social system with Varna system some people were declared as untouchables. Untouchables को क्या कहा जाता था? निषाद, चंडाल, अनहोली या नन? सो चंडाल्स को अनटचेबल कहा गया था, इनको छूना देखना तक भी बहुत ज्यादा एक तरीके से गलत माना जाता था। What were the non Sanskrit speaking foreigners called? जो लोग संस्कृत नहीं जानते थे, जो बाहर से आए थे, उनको क्या कहा जाता था वर्णा सिस्टम में? इनको मलेच्छ कहा जाता था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। In which hymn of Rigveda is the Varna system found? Purusha Suktam, Purusha Sukta के अंदर वर्णा सिस्टम बताया गया है। ऑप्शन ए सही होगा। फिर है who was the god of bravery, war and rain? So ये भाई इंद्रदेव हैं, हम सभी जानते हैं। फिर है what were the duties of Chandal according to Manusmriti? Living outside the village, wear people's jewellery, cremate the all dead या ऑल, ठीक है। तो इसमें सारी चीजें सही लिखी हुई हैं भाई चंडाल्स के बारे में। यही सब उनको करना पड़ता था, गांव से बाहर रहना पड़ता था और लोगों की फेंकी हुई ज्वेलरी पहनते थे और जो लोग मर जाते थे उनका फिर संस्कार करते थे। To which religion is the Sutta Pitaka text related? Buddhism से रिलेटेड है सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, इनको त्रिपिटक कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद है आगे बढ़ते हैं, Who was the author of Mahabharata? Maharshi Vedvyas, Valmiki, Tulsidas या नन? सो वेदव्यास जी को माना जाता है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Who was the author of Natyashastra? Bharat Muni, Tulsidas, Banabhatta या नन? सो भरत मुनि को माना जाता है, ऑप्शन ए सही होगा। In which language is the Mahabharata text? English, French, Tamil या संस्कृत? तो महाभारता संस्कृत में है, याद रखना है आप सभी को। फिर उसके बाद है where was the war of Mahabharata fought? Karnataka, Tamil Nadu, Kerala या कुरुक्षेत्र? तो कुरुक्षेत्र में लड़ाई हुई थी महाभारत की, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Bhagavad Gita is a part of which book? Ramayana, Mahabharata, Purana या नन? तो भगवत गीता महाभारत का ही पार्ट है, जिसमें अर्जुन और श्री कृष्ण के बीच का जो जितना भी कन्वर्सेशन है वो बताया जाता है। फिर है polygamy was prevalent dash. Polygamy कहाँ पे प्रिवलेंट थी? नंदाज में, पांडवाज में या कौरवाज में? सो पांडवाज में, ठीक है, ये हो जाएगा। फिर है who was the co wife of the Pandavas? So पांडवों की जो सहपत्नी कौन थी? द्रौपदी थी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Which dynasty system was prevalent among the ruling families of India? So भाई इसमें बहुत ज्यादा पैटर्नलिज्म होता था, पापा फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, इस तरीके से चलता था पूरा system. Which women enjoyed power under specific circumstances? Prabhavati Gupta, इन्होंने लैंड ग्रांट भी किए थे, इन्होंने डोनेशंस की थी, इनके पास थी पावर, ठीक है, प्रभावती गुप्त के पास। Which matrimonial system did the Satavahana rulers follow? Exogamy, endogamy, Gandharva marriage या नन? सो ये एंडोगेमी में विश्वास रखते थे, ऑप्शन बी सही हो जाएगा हमारा।
To which caste did the Satavahana rulers belong? Shudra, Kshatriya, Vaishya या ब्राह्मण? तो इनको ब्राह्मण माना जाता है सतवाहनास को, लेकिन still they were rulers, but according to shastras Brahmin can not rule, ठीक है, only Kshatriyas can rule the country. To which dynasty did Gautamiputra Shri Satakarni belong? ये one of the best rulers थे सतवाहनास के। सो ये सतवाहना रूलर थे, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Who was the author of Mrichchhakatikam? Bharat Muni, Ved Vyas, Tulsidas या शूद्रक? तो शूद्रक थे इसके ऑथर मृच्छकटिकम के। According to Mahabharata Eklavya belong to which social class? Nishad, ठीक है, ये बता दिया था। When was the critical edition of Mahabharata completed? 1922, 21, 24 या 1966? सो ये 1966 हो जाएगा इसका answer. Who prepared the critical version of Mahabharata? So V S Sukthankar, ये हम सब जानते ही हैं। फिर in which language were the early Buddhist text written? So ये आपका पाली में था भाई, ज्यादातर जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं। In which language were the Puranas and Dharma Sutras written? तो भाई संस्कृत में लिखी होंगी पुराण, हमारे धर्म सूत्र, धर्मशास्त्र जो भी हैं संस्कृत में हैं। How many Vedas are there? Most easy question है यार, ये तो कोई भी बता सकता है। चार वेद हैं हमारे। अब वो चार वेद कौन से हैं, क्या आप बता सकते हो कमेंट करके कि वो चार वेद कौन से हैं? पुराना कौन है, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद और सबसे नया कौन सा है? मैं देखना चाहता हूँ कि आप में से कितने सही बता सकते हैं। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी आ सकता है क्वेश्चन आपके पेपर में। Where is the Hastinapur? So Hastinapur हमारा यूपी में है, उत्तर प्रदेश में। The text Majjhima Nikaya belong to which of the following religious philosophical tradition? So Majjhima Nikaya Buddhism से रिलेटेड टेक्स्ट है, सो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। The archaeologist who excavated a village named Hastinapur, Hastinapur को एक्सकेवेट करने वाले बीबी लाल थे, याद रखना, ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसमें। Short story titled Kunti और Nishadi that reenacts an episode was written by famous Bengali writer Rabindranath Tagore, Mahasweta Devi, Suryakant Tripathi Nirala या नन ऑफ देम। सो ये महाश्वेता देवी जी ने लिखा है कुंती और Nishadi short story. Who among the following were referred to Mleccha? Shakas को मलेच कहा जाता था, आपको पता ही है। Which of the following rulers were identified through matronymics, यानी कि अपने माँ के साथ नाम की स्टार्टिंग करना। सो ये सतवाहनास थे। गौतमी पुत्र, गौतमी उनकी मदर का नाम है, ये अपने नाम की स्टार्टिंग गौतमी से करते थे, तो ये दिखाता है कि ये अपनी मदर्स को कितनी वैल्यू देते थे। Which of the following archaeologist carried out excavation at Hastinapur? बता दिया है मैंने आपको, बीबी लाल होगा इसका answer. What is the matrilineal system of tracing descent from mother? So yes, mother के साथ अगर आपके आगे पूरे वंशज अगर चलते रहते हैं मदर के नाम पे, तो ये मैट्रिलिनी है आपका। एंडोगेमी, एंडोगेमी का मतलब क्या है? It refers to marriage within unite, यानी कि किन ग्रुप और कास्ट, ठीक है, ये हो जाएगा एंडोगेमी हमारा। फिर what does the term vamsha refer to? वंश, वंश यानी कि लीनिएज, ठीक है, दादा फिर उसके बेटे, फिर उसके बेटे, फिर उसके बेटे, फिर ये ऐसे ही चेन चलती रहती है lineage. Dharmashastra was compiled between compiled between 500 to 200 before common era, option A सही हो जाएगा।
How many forms of marriages, ये मैंने आपको बता ही रखा है भाई, आठ मैरिजेस बता रखी हैं, आठ में से चार को बेस्ट बताया गया है। ओके, फिर उसके बाद है how many years were taken in preparing critical edition of Mahabharata. 47 years लगे थे भाई इसको तैयार करने में, जो वी एस सुकथंकर जी ने तैयार किया था। According to Mahabharata Pandavas and Kauravas are associated with which of the following Mahajanapadas? Kurus, ठीक है, इससे रिलेटेड है ये। In which year did the project of preparing critical edition of Mahabharata begin? 1919 में शुरू हुई थी भाई ये जो मतलब ये इसको क्रिटिकल एडिशन को तैयार करने की जो भी प्लानिंग थी ये सारी। Which of the following was not considered under four varnas? ब्राह्मण थे, क्षत्रिय थे, वैश्यास भी थे, निषाद नहीं थे भाई वर्णा सिस्टम में। सो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Which of the following statements is not true about patrilineal? Patrilineal did not exist prior to composition of Mahabharata. The central story of the Mahabharata established the idea. So भाई ऐसा नहीं है, पैट्रिलिनी इससे पहले से भी रही है, सिर्फ महाभारत टाइम से नहीं, इससे पहले से भी थी। सो ऑप्शन ए सही हो जाएगा यहाँ पे, ये गलत स्टेटमेंट है। Who is credited with rebuilding the ancient Sudarshan lake? So Rudradaman ने ये जो है एंशिएंट जो सुदर्शन लेक है उसको बनवाई थी। रुद्रदमन किस रूलिंग डायनेस्टी से थे? शकास से आते थे, जिनको मलेच्छ भी लोग कहते थे, ठीक है, यहाँ के जो ब्राह्मण थे। What does the term Kula refer to? कुल यानी कि फैमिली, फैमिली का मतलब था कुल और कुल का मतलब था family. Purusha Sukta can be found in the which of the following text? Purusha Sukta जो है वो ऋग्वेदा के अंदर है, ठीक है। फिर अब in which of the following places the earliest depictions in the form of terracotta sculpture of the saints from Mahabharata has been found? Ahichchhatra, ठीक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यहां से मिलता है हमें। Kanvas belong to which of the following social classes? Kanvas को ब्राह्मण्स माना गया है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा यहाँ पे। Which of the following statements about gotra is not correct? Each gotra was named after a Vedic seer, सही बात है। All those who belong to the same gotra were regarded as the descendants of the particular Vedic seer, सही बात है, वैदिक ऋषि यानी कि। Women retained their gotras after marriages, no, शादी के बाद गोत्रा चेंज हो जाता है, तो ऑप्शन सी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, सो ये ऑप्शन सी सही हो जाएगा हमारा। फिर है where is the Mandsaur inscription, बताया था मैंने आपको मध्य प्रदेश में है, ठीक है, जिसमें वीवर्स ऑफ सिल्क अगर याद हो तो बताया गया है। Who was the writer of the Sanskrit play Mrichchhakatika? Shudraka इसके राइटर हैं। मनुस्मृति का कंपाइलेशन 220 बीसीई से 200 सीई तक हुआ, याद रखना। Adi Parvan is associated with which of the following Sanskrit text? Mahabharata से एसोसिएटेड है ये। फिर है who wrote Natyashastra? Bharat Muni, option A सही आंसर होगा। शकास जो थे वो सेंट्रल एशिया से आए थे, याद रखना, ठीक है। मैं आपको सारे फैक्ट बताता जा रहा हूँ, वन लाइनर समझ लो, चाहे इसको चार और भी ऑप्शन पढ़ लो, सही सही मैं आपको बताता जा रहा हूँ, ज़्यादा टाइम ना आपका जाए और आपको साथ साथ कॉन्सेप्ट भी समझ आ जाए, ठीक है। फिर है गौतमी पुत्र सतकर्णी जो थे ये सातवाहनास के एक अच्छे रूलर थे, और आपको पता ही है ये मदर्स को कितना ज़्यादा वैल्यू देते थे कि गौतमी इनके मदर का नाम था और वो पहले आता था। The Matanga Jataka is written in which language? तो ये पाली लैंग्वेज में लिखा गया है।
फिर है उसके बाद according to the Manusmriti in which of the following way women are not suppose to acquire wealth. Gift from husband चलेगा, गिफ्ट फ्रॉम फैमिली चलेगा, ब्राइडल पोजेशन चलेगा, पर कुछ परचेज वगैरह और इस तरीके से एक्वायर वेल्थ वगैरह ये नहीं कर सकते थे। फिर है what does the term Purananuru refer to. So ये क्या है, एक पोइटिक वर्क है जो कि तमिल संगम के अंदर ही है। द कृष्णा एंड अर्जुन, इनके जो डायलॉग हैं वो महाभारत के किस पार्ट में है? भगवत गीता में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। द ऑथरशिप ऑफ महाभारता, ये भाई व्यास के पास है, ठीक है, जो हमारे ऋषि वेद व्यास जी हैं उनके पास है इसकी ऑथरशिप। द संस्कृत टेक्स्ट अष्ट अध्याय, ठीक है, ये संस्कृत ग्रामर के बारे में है। पाणिनि ये इसके मतलब ऑथर हैं पाणिनि, ठीक है, इस तरीके से ये पूरा चलेगा। और उसके बाद अगर हम आगे देखें, आगे बढ़ते हैं, एक्चुअली मेरा मोबाइल जो है वो साइलेंट पे नहीं था, sorry. So which of the following text deal with dramaturgy, ठीक है, तो नाट्य शास्त्र हो जाएगा इसके अंदर, ऑप्शन डी सही है। फिर है मंदसौर स्टोन, ये मैंने आपको बता ही दिया कि ये सिल्क वीवर्स के बारे में है। त्रिपिटक जो है वो पाली में लिखा गया है, याद रखना है आपको। एंड त्रिपिटक कौन कौन से हैं? सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, विनय पिटक। Who according to the Mahabharata was the king of Panchal. So Panchal के जो किंग थे वो द्रुपद थे, ठीक है। To whom according to the Mahabharata did Vyas dictate the epic. So ये डिक्टेट किसके सामने किया था व्यास जी ने? गणेश जी को सुनाया था, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Charudatta is the main protagonist of the which of the following Sanskrit book और प्ले और पोएम? मृच्छकटिका, ठीक है। फिर उसके बाद है according to the main Manusmriti which one of the following was not the duty of Chandals. They had to cover themselves while in the villages and towns during the day. Sound a clapper before their arrival in town, सही है। और यूटेंसिल्स एंड क्लोथ्स वो यूज करते थे, ठीक है, जो डिस्कार्डेड होते थे, discarded. They had to dispose of the dead bodies of people with no relatives, सही बात है। पर ये वाला जो है ऑप्शन डी, ये सही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। According to the Mahabharata who was the son of Hidimba and Bhima, तो भीम के जो बेटे थे वो घटोत्कच थे, option C. The classification of people in the name of gotras in Hindu religion was practised from 1000 BC onwards by the Brahmanas. Option A सही हो जाएगा। चंडाल जो थे उनको अनटचेबल्स कहा गया है यहाँ पे, ऑप्शन सी सही होगा। Rulers whose name ended with the term पुता, पुत सतवाहना डायनेस्टी होगा। गौतमी पुत सतकिनी, ठीक है, ये आपको याद होगा, पुता आता था। सो, इसी के साथ चैप्टर खत्म होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी, और वीडियो को लाइक कर दें ज़्यादा से ज़्यादा, और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आपको बताना चाहूँगा कि ये जो नोटिफिकेशन बेल है आप इसको ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।